नमस्कार दोस्तों आप सभी का फिर से एक पड़ स्वागत है अपने ही चैनल पर जहां आपको मिलती हैं कमाल की रेमेडीज दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए बहुत ही सिंपल बहुत ही इजी लेकिन बहुत साथ एफेक्टिव रेमेडी लेकर आए हैं जो कि आपके बालों को लंबा घना खुबसूरत बनाने में मदद करेगी और एक वाश में ही आपको इसके रिजल्ट क्लेर दिखाए देंगे साथी अगर आप इसका लगातार इस्तमाल करते हैं तो आपके बाल लंबे घने खुबसूरत और चमकदार बनेंगे बिलकुल इस और ये रेमेडी बनाना बिलकुल असान है क्योंकि इसके लिए हमने इस्तमाल की है चाय पत्ती जी हाँ फ्रेंट्स आपको शायद नहीं पता कि चाय पत्ती आपके बालों के लिए कितनी जादा फायदे मंद होती हैं अभी तक तो आपने चाय पत्ती का सिर्फ स्वाद लि अगर आप अपने रसोई घर में रखें इंग्रीडियंट से कोई रेमेडी तयार करके अपने बालों में लगाते हैं तो वो उन प्रोडक्स से शायद सोगुना जाता बहतर होती है और इनके कोई साइड इफेक्स में नहीं होते जादा तर बाल तब खराव होने लगते हैं सर्दियों से गर्मियों की तरफ जब हम जाते हैं तो हमारे बालों पर बहुत बुरा प्रवाब पड़ता है पसीने की वज़ा से बुरा हाल हो जाता है बालों का काफी बाल ओयली से हो जाते हैं और उनकी देखभाल करना भी बहुत मुश्किल होता है और ऐसे में आपके ब तो अभी से अगर आप चाय पत्ती से बनी हुई यह रेमेडी इस्तमाल करेंगे तो आपको बिलकुल परेशान नहीं होना पड़ेगा अपने बालों के लिए क्योंकि यह रेमेडी आपके बालों को बहुत पोशन देगी उन्हें खराब होने से बचाएगी और महंगे महंगे प्रोडक्स को खरीदने से भी बचा लेगी तो आईए चलिए जानते हैं कि कैसे आपको इस रेमेडी को बनाना हैं कैसे इस्तमाल करना हैं वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा साथ इस चैनल की वीडियो अगर पसंद आती हैं तो चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइ अपको बालो को वाश करने के लिए हमेशा साफ पानी का इस्तमाल करें इसके अंदर आभी आपको हमारा जो key ingredient है, magical ingredient है, वो डालना है, जो की है ये चाय पत्ती, चाय पत्ती में भरपूर मात्रा में anti-oxidants पाए जाते हैं, ये बालो का रंग गाड़ा करने में मदद करती है, साथ ही आपके सफेद बालो को होने से भी रोकती है, तो बहुत सदा फाइदे मन्द ये remedy है, लगाने में बहुत इज़ी है, तो यहाँ पर हमने एक चाय पत्ती का इस्तमाल किया है, रंगद बढ़ाने के साथ बालो को मजबूती देनी भी जरूरी है friends, तो यहाँ पर हम इस्तमाल कर रहे हैं, ये मेथी दाना, मेथी दाना बालो को strong बनाने में, long बनाने में, और उनको अच्छी स और बस हो गया इससे जादा आपको इस रेमेडी में कुछ इस्तमाल करने की जरुरत नहीं पढ़ने वाली आपको सिर्फ इसे उबाल लेना है और उबाल कर आपको बढ़िया सी आपकी रेमेडी मिल जाएगी तो यहां पर हमने गयास पर रख दिया है मेथी दाना और चाय पत में आप यह रेमेडी बना कर त्यार कर लेंगे फ्रेंटस आपको इससे उबालना है लगबक 3 – 4 मिनट के लिए ताकि चाय पति का अच्छा सा क्लर आ जाए चाय पति के सारे गुर्ण इस पानी में आ जाए देखें फ्रेंटस पानि में अच्छे से उबाला चुका है तो अ इस पाने के अंदर और अपने सारे गुण ये दोनों इंग्रेडियंट इसके अंदर छोड़ कर जाएंगे दो मिनट के लिए मीडियम हाई फ्लेम पर आपको इसे पकाना है और उसके बाद इसे ठंडा करेंगे तो फ्रेंट्स हमारी रेमेडी अल्मोस बनकर तयार हो गई है गैस का फ्लेम हम अभी बंद कर देंगे और बिलकुल बड़ी ऐसा कलर आगया है रेमेडी में जो मेथी दाना है वो भी फूल चुका है तो गैस का फ्लेम बंद करके हम इसे ठंडा करेंगे और इसे चान लेंगे ये चाय पत्ती और मीथी का पानी बालो के लिए बहुत ही ज़ादा फायदे मंद है ठंडा करके हमने इसे चान लिया है और इसके अंदर इतने सारे गुण है कि आपके बालो को लंबा घना काला बनाने में बहुत मदद करेगा और ये रेमेडी आपके बालो के लिए आपको म इंग्रीडेंट और मिलाना है क्योंकि गर्मियों में अक्सर ओईली स्केल्प की समस्या जादा होती है तो यहां पर हम इसमें आड़ करेंगे नीमबू नीमबू मिलाने से एक तो आपके सर का जो डेंडरफ है वो खतम हो जाएगा आपके बाल चमकदार भी बनेंगे और बाल चमश नीमबू का आपको यहां पर इस्तमाल करना है दुबारा बता रहे हैं कि अगर आपको डेंडर्फ की या फिर स्कैल्फ की समस्या नहीं है तो आप नीमबू को अवाइट कर सकते हैं और हर बार के वाश के लिए आपको नीमबू को इस्तमाल नहीं करना है फ्रेंट इ इस रेमिडी खासियत यह है कि सिर्फ बाल धोते धोते ही आप अपने बालों को लंबा घना खुबसूरत चमकदार बना सकते हैं सिर्फ शैम्पू में ये चीज़ें मिला लीजिए और आपके बाल पहले से कई गुना जादा घनी लंबे और खुबसूरत हो जाएंगे साती उ शैम्पू मिलाएए और अपने बालों को आप शैम्पू कर लेजेगा दोस्तों आपको इस रेमिडी को जितनी बार भी आप अपने बालों को धोएं उतनी बार ही इस्तमाल करना है अगर आपके सफेद बाल आने लग गए हैं तो धीरे-दीरे वो खतम हो जाएंगे कम हो ज हैं तो इसके इस्तमाल से जड़ना कम हो जाएंगे पाल और बालों को वाश करते करते ही आपके बाल बहुत बहतर हो जाएंगे पहले से इस रेमिडी का इस्तमाल जितनी बार भी आप शैम्पू करें उतनी बार आपको करना है वीक में कम से कम दो बार इस रेमिडी का इस्त तो बालों को धोते धोते ही खुबसूरत बनाने का नया तरीका आज मैंने आप लोग के साथ शेयर करा है बहुत कमाल की रेमेडी है इस्तिमाल करके जरूर देखिएगा और इस चैनल के अगर वीडियो पसंद आ रही हैं आपको तो जरूर हमारे साथ कमेंट बॉक्स में दहने वाद